हलो टो एवरीवन दिस इज राम एक बार फिर से मन्जुश्री फाउंडेशन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है हमने प्रीवियस क्लासेस में अभी तक NCRT कमिश्ट्री की क्लास 11 की चालू की थी जिसमें फर्स्ट चेप्टर आपका चल रहा है जो की है सम बेसिक कॉंसेट्स और कमिश्ट्री जिसका हिस्टोरिकल बैक ग्राउंड आपके बेसिक फंडामेंटल्स आपकी जो है जो बाते एटम को लेकर के हैं जो बाते मॉलीकुल को लेकर के हैं वो सारी बाते आपके किलिय हो चुकी है आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि हमारी जो भी compound given है जो भी matter given है उनकी property क्या होती है and second thing हम जो बहुत important देखेंगे वो देखेंगे कि इनका measurement कैसे होता है तो last की क्लास में हमने बहुत सारी चीजे कवर की थी physics की क्लास में भी बहुत सारी चीजे कवर हो रही है जो की इस chapter में आएंगी और अगर इस chapter में आएंगी तो उन चीजों को हम skip करेंगे इस वज़े से previous क्लास को पहले देखें सेकेंडरी आ करके आप इस क्लास में आए तो I hope की बहुत benefit होगा आपको और clearly benefit होने वाला है यहां पर जो NCRT बोल रही है properties of matter की case में इसकी measurement की case में दो टैप की property यहां पर डिफाइन की गई है एक है physical property और secondary है chemical property तो physical property के अंदर आपको एक बात यहां पर याद रखनी होगी कि जो भी property अगर सपोच करिए कोई भी matter है और उस matter के अंदर कुछ ऐसी properties हैं जिसमें वो अपना shape and size change कर सकता है बट shape and size change करने के साथ साथ उसका test में कोई भी बदलाव नहीं आते कोई changes नहीं आते ठीक है लेकिन कुछ ऐसे substances हैं जो अपना shape size तो change कर रहे हैं साथ ही साथ में उनके जो है टेस्ट में बदलाव आ रहा है क्लियर है तो every substance has unique or characteristics property इस properties can be classified into two categories पहली है physical property एंड जिसमें क्या होगा such as color order melting point boiling point density etc तो physical property अगर metric देखेंगे तो उसमें क्या क्या बाते आपको देखने होंगे उसका color देखना होगा क्या color change हो रहा है कि नहीं हो रहा है उसका order change हो रहा है कि नहीं हो रहा है ठीक है melting point boiling point density क्योंकि मालोग कोई चीज है जो कि विसकस है और सपोच करो हमने उसे मेल्ट किया हो क्या हो गया हो गया कि सपोच करो जैसे मालो आइस है आइस के एक्जामपल ले लो तो आइस क्या होगा अगर आइस को मैं नॉर्मल temperature and pressure की condition में रख दें एंड टीपी कंडिशन में या आइस टीपी कंडिशन में तो क्या हो जागा वाटर में convert हो जाएगा तो simply क्या हुआ कि फिसकल प्रॉपारिटी में चेंज जासा है क्योंकि solid to liquid में convert हो गया अगर सेम कंडिशन यह किया जाएगी water को क्या करें water को 0 degree पे रख दें तो water क्या होगा आइस में convert हो जाएगा यानि अगर आइस में convert हो गया तो क्या हुई वहाँ पे भी प्रॉपारिटी चेंज हो रही है क्योंकि water liquid form से ice form में आगया यानि की solid form में आगया जो सेकेंडर है chemical property like composition आपको देखना होगा combustibility देखनी होगी आपको reactivity आपको देखनी होगी with acids and bases एक्टरा यहाँ पर आपको chemical property के अंदर क्या क्या बात देखनी है composition देखना है combustibility देखनी है आपको reactivity देखनी है acids देखनी है base देखना है क्योंकि जब हम reactions पढ़ेंगे तो reactions के अंदर हम कुछ catalyst देखेंगे और own catalyst की catalytic property देखेंगे जिसमें कुछ positive catalyst देखेंगे जिसमें कुछ negative catalyst देखेंगे और कुछ asic catalyst भी होगे जो क्या करेंगे reaction दी बिटबीन बनेंगे जिससे क्या होगा जिससे matter की chemical properties में changes आएंगे तो reactivity का मतलब क्या है reactivity का मतलब है कि जब हम किसी भी matter का किसी acid के साथ किसी base के साथ क्या करें अगर reaction करा हैं तो उसमें हमें ये देखना होगा कि किस-किस बात में changes आ रहे हैं क्या ये बात clear है तो physical properties can be measured और observed without changing the entity और the composition of the substance तो physical property क्या है physical property एक ऐसी property है जो matter में changes तो लाती है लेकिन कैसे without changing the identity उसकी identity में कोई changes नहीं आते और the composition of substance और उसके substance के composition में भी कोई changes नहीं आते तो आपको दोनों बाते याद रखनी है पहली बात क्या आप उसकी identity change नहीं कर पाओगे आप उसका composition चेंज नहीं कर सकते like for example ले लो water water एक ऐसे example है जो पूरी chemistry की problem को solve करके रखता है अगर हमें कोछी समझ में नहीं आ रही है बस यहीं बोलते water ले लो जैसे अगर हम बात करें H2O की कंडिशन हम क्या देखेंगे हैं हम H2O को zero degree पर as a ice देखते हैं कैसा देखते हैं as a ice form में अगर सब्सक्राइब यहां पर है कंडिशन है तो हम कैसा देखते हैं water form में means liquid form में as a liquid form क्ये बात kommt हो रही है जेखो नवर यहां पर उसकी क्या हो रही है नियैक उसके identity change हो रही है तब हम उसे water बोल रहते अगर ice तो यह उसे form of water बोलेंगे अगर weapon में converter तब हम उसे क्या बोलेंगे form of water ही बोलेंगे अगर हम बोलें कि composition में क्या changes आ रहे हैं बिलकुल नहीं आएंगे अगर हो आई सा तब भी हम H2O ही बोलेंगे अगर हो water की form में है तब भी हम क्या बोलेंगे H2O ही बोलेंगे क्या ये बात clear हो रही है क्या ये बाते clear हो रही है आपको तो आपको यहाँ पर याद रखने की नीड है इस चीज को दोनों point को ना तो identity change होगी ना तो composition of substance change होगा लेकिन in the case of chemical property chemical property केस में क्या क्या बाते होंगी तो the chemical property requires a chemical change किस-किस बात की requirement है वहाँ पे chemical change होगा वहाँ पे chemical change के इंदर सिंस क्या है chemical change के इंदर सिंस यह है कि अगर हम मालो सब पोच कर लो हमारे पास एग है अंडा सब खाते होंगे आई हो अना protein चाहिए सभी को तो अंडे को क्या करेंगे अगर हम अंडे को boil करते हैं क्योंकि एक ऐसा substance है जो क्या होता है boil करने पर या करने पर solid में करवाट हो जाता है तो पहली बात क्या अगर हम अंडे का test as a raw अंड़ा देखें तो उसका अलग होगा BUT हम जब boil कर देते हैं तो test अलग होगा अंडे की सबजी बना देते तो test अलग अंड़ा बनाए तो test अलग अंडे का जब भी हम उसके तंप्रेटर में चेंज कर रहे हैं जब भी हम उसके प्रेशर में चेंज कर रहे हैं जब भी हम उसके वाल्यूम में चेंजिस ला रहे हैं देंसिटी में चेंजिस ला रहे हैं तो हमें क्या क्या बाते देखने मिल रही है उसका हर बर टेस्ट चेंज हो रहा ह तो जहां पर भी chemical changes की requirement आएगी, वहां पर क्या होगा, वहां पर होगी chemical property, measurement of physical properties does not require occurrence of chemical changes, तो physical property के case में chemical changes का होना जरूरी नहीं है, clear है, the example of chemical properties are characteristics reaction of different substances, these include acidity और acidity and combustibility etc, यानि कोई चीज बहुत जड़ा खट्टा भी हो सकता है, कोई चीज में भी हो सकता है, वो अकराने लग जाए या कैसाला का टाइप में हो जाए, या उसी combustibility में changes आ जाए, to commence to describe, interpret and predict the behavior of substances on the basis of knowledge of their physical and chemical property, which are determined by careful measurements and experimentation, in the following section, we will learn about the measurement of physical property, यानि हम इस section में physical property को क्या करने वाल है, उनकी measurement के बारे में पढ़ने वाले है, मैं यहाँ पर आपको एक बार उता दूँ, जो भी class physics में हो गई है, जैसे suppose करी physical property की यहाँ बाते आ रही है, मैं भी हो सकता है, यहाँ पर बाते prefixes की आएंगी, मैं भी हो सकता है, यहाँ पर बाते significant value की आएंगी, ठीक है, यहाँ पर system की बाते आएंगी, कितने system होते हैं, यह सारी बाते हैं, physics में define कर चोके हैं, ठीक है, अगर मुझे लगेगा, कि कोई para ऐसा है, जो leave कर देना चाहिए, आपका previous class से cover हो जाएगा, तो हम leave कर देंगे, clear है, बट अगर कोई para describe करने वाला है, तो मैं उसे definitely describe करूँगा, यहाँ पर क्या बात है, measurement of physical property की बाते हैं, यहाँ पर quantitative measurement of properties is required for scientific investigation, many properties of matter, such as length, area, value, etc. are quantitative in nature, any quantitative observation of measurement is represented by a number, followed by units in which it is measured, for example, length of our room can be represented as a 6 meter, here 6 is number and meter denote meter, I am क्या denote कर रहा है, meter denote कर रहा है, the unit in which the length is measured, तो कहने का कुल मिला के यहाँ पर बात इतनी सी है, इस पूरी बात में है, कि हमें जो physical property measure करना है, हम कैसे measure करें है, quantitative measure करें, quantitative measure करने के अन्दा सेंस यह है, है कि हम उसकी magnitude पर focus करेंगे, clear है, तो हमारे पास पहली बत कितनी system है, हमारे पास देखो देखने को तो हमें 3 system मिलते हैं, कौन-कौन से, हमें 1 MKS system मिलता है, जिसे हम SI system भी बोलते हैं, एक हमारे पास CJ system होता है, और एक हमारे पास FPS system होता है, इन सारे system के थुरू, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग physical property को ही measure करते हैं, अगर suppose करो मुझे MKS system के थुरू, किसके स्थू MKS system के थुरू, अगर मुझे length measure करनी होगी, तो मैं बोलेंगे, मेटर में measure करेंगे, अगर suppose करो मुझे weight measure करना होगा, या mass measure करना होगा, हो तो हम किलोग्राम में मेंजर करें अगर टाइम मेंजर करना होगा तो जो सेंटीमेटर में में मेंजर करेंगे में मेंज मेजर करते हो ठीक है फुट में मेजर कर रहे हो जो आपका मास है उसे आप पाउन मेजर करते हो और जो आपका टाइम है उसे सिकेंड में तो यह क्या है यह कुछ हमारे पास सिस्टम है यह कुछ हमारे पास पैरामीटर्स है जो एक इंटरनेशनल लेबल पर सिट कर दिये गए हैं कि भाई सब आप चाहे किसी मास को कैनेड़ में मेजर करो चाहे इंडिया के किसी छोटे से गाउं में मेजर करो अगर आपको मेजर करना है तो अगर आप ऐसा ही सिस्टम से मेजर कर रहे हो तो आपको मास किलोग्राम ही बताना होगा क्या बात Clear है चाहें आपको चीज़ अंटार्टिक में मेजर कर रहे हो चाहें आप कहीं भी मेजर कर रहे हो तो एक इंटरनेशनल सीस्टम की तुरू क्या चीज है ये फिक्स है कि आपको आहां पर क्या-क्या बाते घ्लान देनी है तो अरलाय तो डिफरेंट सिस्टम और मेजरमेंट डैट इंगलिश सिस्टम एंड दे मैट्रिक सिस्टम यहां पर दो सिस्टम के बारे में डिफाइन किया गया है एक है इंगलिश सिस्टम और दूसरे मैट्रिक सिस्टम देखो अब कुछ लोग क्या है भाई मास मेजर कर रह तो यहां पर आपको क्या ध्यांद ना देखो एक्जाम में आता नहीं बट आपकी नॉलेज के लिए बात पाता होनी चाहिए जो मेर्टिक सिस्टम में पहली बात तो फ्रांस में ओर डूसरी बात यहां पर जो आपको याद रखनी है यह डेसिमल सिस्टम पर बेस है किस सिस्टम पर बेस है डेसिमल सिस्टम पर अभी हम डेसिमल सिस्टम को डिफाइन करेंगे बहुत अच्छे से डिफाइन करेंगे आगे अभी आएगा डेसिमल सिस्टम बट अभी हम यहां पर लाइन यहाँ पर जो सिस्टम है जो इस पारे में नीचे बाते हैं देख लिते हैं सिस्टम की बात की गई इस इस प्राइब बता आई गए और वвойूनेट of units French list system international the unites abbreviated as SI जो आपका French list system international the unites जो आपको यह system था उससे को short way में abbreviate कर दिया गया है as a SI system के नाम से आपको बस इतना याद रखना है बट आपको यह नाम याद होना चाहिए by chance यह नाम मैंने exams में देखा है जो बोर्ड के exams होते हैं लाइक आइसी बोर्ड या आपका CBST हो या आपका UP बोर्ड हो ठीक है मैं इन तीन बोर्ड के exam में यह चीज़ अबजर्ब की है कि कभी-कभी इससे सवाल आ जाता है ठीक छोटे-मोटे exam में भी आ जाता है जो छोटे-मोटे competitive exam है ठीक है conference on weights and measures CGPM from conference journal this points measures clear यह बात यह आपको जीपसा नाम है आपको याद रहे तो भी ठीक है न याद रहे तो भी ठीक है कोई सका matter नहीं है matter आपको जहां पर होगा हम बताएंगे क्या यह बात clear हो रही है तो ऐसा ही सिस्टम में हमें क्या देखना है सिंपल ही पहले बात को समझना देखना क्या है ऐसा ही सिस्टम के अंदर तो हमें कुल मिला करके ऐसा ही सिस्टम के अंदर हमें देखना है यहां पर देखो यह जो measurement का आपका national standard measurement है यहां पर बात बोली गई है आप इसे आप रीड कर लिजेगा कोई बहुत important यहां पर बात नहीं है जहां पर important बात है वहां पर सीधे हम focus करते हैं देखिए यहां पर हमारे पास जो पढ़ने की चीज़े जो हमारे काम की चीज़े तो यह है कि SI system has seven unit यहां पर यह हमें याद होना चाहिए कि SI system के अंतर unit कितनी है जो सबसेक important thing है जो सभी को पता होना चाहिए क्योंकि यह बात आपको physics में भी लागू होगी यह बात आपको dimensional chapter में भी लागू होगी यह बात आपको vector की quantity जो भी आपका chapter है उसमें लागू हो उसका significant figure का portion खतम हो चुका है उसका error analysis complete हो चुका है तो अगर नहीं देखा है तो आप सारी classes को playlist के तुरू follow कीजिए आपको यहाँ पर सारी classes कराई जाएंगी तो SI system के पास कितनी unit है हमारे पास 7 7 based units and they are listed in table 1.1 तो सीधे हम क्या करते है टेबल पर ध्यान देते है कौन-कौन सी यो unit है तो पहली अगर हम आप बात करें तो पहले हमारे पास जो unit है उससे बोलते है जो physical quantity है वो है length यानि length की जो unit है SI system गंदर हो क्या है meter क्या है meter जिससे अगर abbreviate करोगे तो small m से measure करोगे पिलियर रहे बात अगर symbol की बात करें तो जो हमारा length का symbol है वो क्या होगा L मास्क एगर बात करोगे तो क्या होगा symbol आपके small m जो unit होगी होगी kilogram और जो आपको abbreviated sign होगा वो क्या लेख सकते हो kg लेख सकते हो similarly time cut आपको T से denote करना है जो उसकी unit होगी हो second होगी electric current उसका जो आपके MPR होगा I से denote करोगे जो आपका thermodynamic temperature है उसको आप capital T से denote करते हो जैसे की unit होती है Kelvin ठीक है amount of substance है आपका mole होगी उसकी unit आप small answer denote करोगे फिर जो आपकी last है जिससे आप बहुत luminous intensity इंटेंसिटी फिलियर है उसे आप IV से denote करते हो जिसकी unit होती है candle यहाँ पे हिंदी वाले सुने लेंद को simple सी बात है हिंदी में क्या बोलते हैं लंबाई बोलते हैं बहुत बेस ठीक है amount of substance यानि simple सी बात है आपके पास amount of substance के यहाँ पर matter क्या होगा यहाँ पर matter होगई कोई amount है कोई substance है जिसका कुछ amount होगा यानि पदार्थ की मात्रा जिससे आप कहा सकते हो एक line में luminous intensity जिससे आप क्या बोलते हो जयोती तीबरता आगे define करेंगे physics की class में बहुत अच you will learn definitely about the seven basic physical quantity of SI units system क्या यह बात क्लियर है यह आपको बात यहाँ पर पता होनी चाहिए तो आपको यह 7 याद होनी चाहिए तो जा definition of SI based units are given in table तो इनकी सबकी definition given है आपको यह learn करना है इसमें कोई ऐसी understanding वाली बात नहीं है जो आपको understand की जाए ठीक है तो यह मैं टेबल आपके skip कर रहा हूं तो आपको टेबल क्या करना है learn करना है मैं बार बार बोल रहा हूं जहां पर चीज़े skip करने वाली होंगी हम skip करेंगे definitely are you getting my point तो यहां पर क्या unit of length मेटर सिंपल जी बात है मेटर डिफिनिशान उसका सिंबल उसका जो आपका एक amount है वह से आपको ध्यान रखना है कि यहां पर आपको यह टेबल लर्न करनी होगी जो इसमें फॉर्मेशन गिवेन है वह आपको लर्न करनी होगी is it clear or not clear है अब हम बात करते प्रिफेक्स की अब देगे प्रिफेक्स को अगर आपको समझना है डेप्त में समझना है तो आप फिजिक्स वाली क्लास में जाए आप फिजिक्स की प्लेलिस्ट वहां पर देखिए और वहां पर जाकर कि जो हमारी पहली क्लास है पहली क्लास मे हमने physical world को define किया है और उस physical world के अंदर हमने prefix क्या होती है suffix क्या होती है उनके symbol क्या होती है उनके amount कैसे find की जाती है आखिर उनकी हमारे जो है पूरी science है वोसमन की valueability क्या है सारे चीज़े will define है और आपको ये सारे चीज़े क्या होंगी याद करनी होंगी देंकि prefix का मतलब कुछ नहीं होता simple से एक बात होती है कि अगर हमारे पास कोई amount है और जिसका amount बहुत बड़ा है सपोच करो हम अगर किसी amount के पीछे अगर सपोच करो यहां पर मैंने 5 denote कर लिया ठीक है अगर इस पर मैं 0 लगाँगो तो मैं बोल सकता हूँ कि यह क्या है 500 हो गया अगर एक 0 लगाँए तो क्या बोल सकते है 5000 हो गया अगर एक 0 लगाँए तो क्या बोल सकते है 5000 हो गया अगर एक 0 लगाँए 50 lakh हो गया तो उसके बाद लगाँए अगर हम इतने सारे 0 लगाते जाएंगे तो after a certain limit क्या होगा हमाई limit खतम हो जागी उसे पढ़ने की जब ऐसी कोई amount हमारे सामने आती है तो हम वहाँ पर यूज करते है prefix या suffix जब हम prefix की बात करते हैं आधिक हम उस amount के जो पहले एड़ कर देते हैं उससे बोलते है prefix जाने की जो amount है जो भी unit given है उसके अगर हम पहले किसी चीछ को तो क्या मैं 5 kg को 5 x 10 to the power 3 लेख सकता हूं कि यह बात क्लियर है अगर हम बोलते हमें लेखना है 5 hectogram तो क्या मैं hectogram को यहां पर 5 x 10 to the power 2 लेख सकता हूं बिल्कुल लेख सकते हैं तो यह आपको याद रखना होगा जो मैंने याद किया था मैंने ट्रेक्स से याद किया था कैसे सीधे रखता मारा था क्योंकि कोई option नहीं होता कुछ चीजों का science में कोई option नहीं है जहां पर concept clarity की नीद है वहाँ पर concept clear होंगे आपके जी मेरा promise है आपको ठीक है तो जैसे मैंने याद कि था कि किलो हेक्टो डेका मीटर डेसी सेंटी मिली और मिली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टो किलो जाने कि पहले एक बार सीधे चले आओ और एक बार उल्टा चले जाओ अगर आप ए सेंटी डेसी मेटर डेका हेक्टो किलो अब यहां पर एक बात को मेरी गौर से समझना यहां पर जो एक बात बहुत समझने वाली है वो यह है कि मास एंड वेट देखिए अब यहां पर दोनों बातों में आपको concept की clarity होनी चाहिए पहली बात यह कि मास क्या होता है सेकेंड अब बात यह कि वेट क्या होता है कि यहां पिक अगर बात करेंगे तो यहां पर एक तो आपकी आप on the basis of quantity find करेंगे इसे क्वाइटिटी कि आपकी scalar quantity है कि आपकी वेक्टर quantity है आप प्र एक इस बेसे पर भी मास और वेट को समझ सकते हैं है इसे कि मास और गरंब यहां पर gravity की basis पर भी mass और weight को समझ सकते हैं क्योंकि जो mass होता है वो केवल क्या होता है amount of matter होता है mass क्या है amount of matter mass of a substance is the amount of matter present in it while weight is the force exerted by the gravity on the on an object यानि कहने मतलब क्या है कहने मतलब यह पर बहुत simple सा है जो mass होता है अगर सपोज करो मेरे पास कोई ऑबजेक्ट है या कोई सपोजकुल करो मेरे पास polythene है और मैंने उस polythene में कुछ भी मैंने fill कर दिया कोई box है उसमें हमने sound fill कर दी जो भी amount of sand होगी वो क्या होगा मास होगा अगर सपोर्ट करो मैं उस box को कहीं पर hold कर gravity अपर फोर्स एक्जटार करने लग जाती है तब वही Amount Of सबस्टेंस amount of matter Convert हो जाता है weight में क्या बात clear है क्या बात clear हुई है तो आपको मास्म मास्म को क्या याद रटना है मास्म को याद रटना है कि सबस्टेंस俺े सबस्टेंस का तक क्या है क्या लगाने लग जाता है जब कभी ग्रैविटी किसी भी ओब्जेक्ट पर फोर्स लगाने लग जाती है तब हम उसे बोलते हैं वेट एक simple example यहां से आप समझ सकते हैं कि यहां पर जितनी भी चेज़े प्रजेंट है सब में weight है, mask नहीं है क्योंकि यहां पर हर एक object पर क्या लग रहा है gravity लग रही है अगर हम आज अर्थ पर चल पा रहे हैं उसकी surface पर चल पा रहे हैं तो क्या है, weight है क्योंकि gravity force exert कर रही है अगर हम यही बात space में करें तो space में क्या होता है इंसान तेरने लग जाता है अगर हम gravity line को cross कर जाएं तो gravity line के बात क्या होता है इंसान तेरने लग जाता है हमारे सारे सारे satellite क्या कर रहे है अपनी अपनी access में move कर रहे है क्यों मूब कर पारें क्योंकि उनकी जो ग्राविटेशनल फोर्स है खतम हो चुकि यानि अर्थ की ग्राविटी खतम है तो आप उस अस्पक्त में बोल सकते हो जो भी आपके सेटेलाइट का वहां पर अमाउंट है वो के वल मास है क्योंकि वहां पर ग्राविटी नहीं है अगर ग्राविटी नहीं है तो सिंपल सी बात है वहां पर ग्राविटी फॉर्स एक्जाट अभी नहीं कर रही हो अगर ग्राविटी फॉर्स एक्जाट नहीं कर रही है तो वहां पर वेट की बात नहीं आएगी वहां पर किसकी बात मास की बाध आए कि कि अ अगर आपको अपना मास जाना है न तो आपको ऐसी प्लेस में जाना हूँ जहां पर ग्रैवीटी न हो किया बात किलियर हो रही है तो कश्रिध कहां पर नहीं होगीالم होगी पहली बात कि story अर्त में पहुंच में पहुशना पॉसि Bubble नहीं है तो हमारे पास मास पता करने का कोई एक ऐसा बात यहां पर नहीं होती कि हम मास पता कर सके अगर हमारे पास बहुत ज्यादा साइंटिफिक एक्क्यूपमेंट है यह हमने वहां पर कंडिशन क्लिएट कर रखे जीरो ग्राविटी की जैसे पालेट को ट्रेनिंग दी जाती है ज जाती है जिरो ग्राविटी पे जहां पर ऐसी बाते आती है तो आप मस पता कर सकते हो अदरवास पता नहीं कर सकते क्या यह बात क्रियर हुई है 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 क्या पूरी एक क्लियर हो रही है लग जाएगा वो ग्राविटी तब यह बात क्लियर है तो जो सब्स्टेंस का मास होता हो कैसा होता है वेरज इस वेट में वैरी फ्रॉम वन प्लेस तुन आदर दू चेंज़ेस इंग्राविटी सिंपल सी बात है हर एक चीज का हर एक अब्जेक्ट का क्या है मास फिक्स है बट वेरज चेंज हो सकता है क्यों चेंज हो सकता है बई क्योंकि अगर ग्राविटी में चेंज़ेस आएंगे तो एक फार्मूला याद रखना डबली उक्वल होता है एम जी डबली उक्वल क्या होता है एम जी यानि किसी मास में ग्राविटी क्या करें फोर्स सब्सक्राइब पार के ग्रावित एक साथ कर जो ये टेंका फोर्ष्ma में और परbonesLO कब ये वात क्रोंछ ये ठीज नहीं होगा तोपिक में हम क्लिए करेंगे जब थे उपर जाते हैं याट्म- इंक्रीज करती है डिक्रीज करती है जब से करते हैं ज beiden हैवित्स कर लब shift की condition में gravity की condition क्या है height की condition में gravity क्या है यह हम कहां देखेंगे physics की क्लास में तो दा मास अपाश सबस्टेंश नि czy कैई नियुर्ड एक पो और याइट तौ अगर हम आपको माश मेंचर करना हैं तो हम मास को केवल कहां मेंचर कर सकते में लबबरेटरी में कर सकते हैं क्या यह बात किलियर हो रही है आपको और वह भी कैसे हमारे पास एक अनलेटकल बैलेंस होना चाहिए हमारे पास एक तराजू होना चाहिए किलोग्राम एक कितना होगा 1000 में तो आपको यह क्या करना है आपको लगॉरेटरी में यह अमांट यूज करना होगा कैसे किसे यूज़ यूज़ रिद यूज़ टू दो इसमालर अमांट केमकल जूज इन यूजक्स नी यह पर शिम्पल्स इतनी है कि जब भी आप लबोर्टरी में जाते हो अगर आपके कॉलेज में प्रक्टिकल हो रहे होंगे तो आधरवाई तो आज कल होता क्या है एक्जामनर आ रहा है और एक्जामनर को क्या कर दिये जाती है एक फिस्त हमा देते हैं कि हमारे जी स्कूल के बच्चे हैं उन्हें 30 नंब दिखाते नहीं होंगे बट अगर रियल्टी में आपको कमिस्ट्री समझनी है तो आपको लैब में जाना होगा आपको लैब में चीजे देखनी होंगी आपको अनलेटिकल अपरोज के साथ काम करना होगा तब ही अप कमिस्ट्री को साइंस को फील कर सकते हो क्या यह बात क् में होते हैं solution form में नहीं होते क्योंकि after a certain time उसका जैसे से time spend बढ़ता है वैसे वैसे उसकी chemical property में changes आते हैं तो simple सी बात है अगर chemical property में changes आएंगे तो उसकी reactivity में भी changes आएंगे तो जितना भी compound होता है जितना भी आपका mixture होता है जितने भी आपके solution के नीड़ होती है वो सब के सब chemicals आपको powder form में होते हैं और आपको सबसे प्रक्राइत टास्क क्या होता है लैब के अंदर लैब केंदर सबसे प्रक्राइत आपके पास यहीं है कि जो भी आपके पास पावडर फॉर्म में इस computersУ प्रॉजिंट हैं और करो आप लिक्क्त 그렇지 भर कर न चाहते हो तो सोडूरीज प्रfront करने का आपको वहां पर मैठी कि आपके पास प्हांने बात क्या होना है वाला है आपके पास जो क्या बात clear है आप वहां पर बनायोंगे यह भाई हमने इतने मौल यह चाहिए मुझे इतने मौल कर चाहिए कि क्या यह बात clear हो रही है यह पर क्या बात आएगी वहां पर analytical balance की बातें आएंगी आर यू गेटिंग माई पॉइंट तो यह सारी बाते कहां फील कर सतो लैब में तो आप अपने हग के लिए लड़ो अगर कहीं ट्रक्टिकल नहीं होते तो जाईए प्रिंसिपल से मिलिये बोली हमें प्रक्टिकल कराईए तब आपको चीजे बहुत इजली समझाएंगे अब वह है अमाउंट ऑफ इस्पेस जो किसी भी सब्स्टेंस के थ्रू अक्यूपाई कर ली जाए देखिए यहां पर मैटर क्या है अगर सब्सक्राइब कोई वाटर है वाटर है या कोई लिक्विट फॉर्म में कोई चीज है हम उसे जहां भी डाल देंगे वो क्या करेगा उस अगर हम पानी को बाईटी में ढाल दें तो बहुत क्या कर लेता है अग्र हम उसी पानी को टेंक Kती में डाल दें तो क्या कर देंक लेता है यहां पर क्या है यहां पर इठ है दे यूनेट इसका यूनेट क्या होगाس रोगा यहाने कि मेटर क्यूब होगास कि यह बात क्लियर है क्या होगा ट्यूल sensing यहां पर देखेंग यह है आपका अनलेटिकल rester जो कि ncrd ने डायग्राम दे रख़ा है यहां पर बात को समझेगा यहां पर क्या-क्या चीज़े हैं आपको एक बार मैं define कर देता हूँ यह है कि यहाप की जैडर करिया क्या है यह यहाप की होगल यहाप कर यहाप यह यहां पर देखोगे इस पर होगे भी यह आपको डीम गेर राटते हो आप सब्सक्तेंज को राटते होerer्स्टेर्स amount of substance लिया है वो क्या है वो आपका एक amount of substance fix है या exact है एक आपको कौन बताएगा ये बताएगा एनलेटकल बैलेंस ये बताएगा ये लयब में रखा होता है अगर नहीं देखा है तो मैं बार बार बोल रहा हूं लड़ाएम कोई बुराई वाली बात नहीं है तो लैब में आप इसे देखेंगे तो सब का अपना परपेज होता है जो भी आपके आप अपजेक्टित दिखाए गए हैं सब का अपना परपेज है चलियर है यह बात क्लियर है यह बात क्लियर भी आपको तो वाइल्यूम को अगर ऐसा यूनिट में देखोगी तो क्या होगा मीटर क्यूब होगी सिंपल सी यूनिट ठीक है बट अगें इन कमिश्टी लगुरेटीज स्मॉलर वाइल्यूम सार यूज तो सिंपल सी बाद है जिस तरह से हम स्मॉलर मास यूज करते हैं तो सब चीज का हम जो क्या करते हैं एक स्मॉलर अमाउंट यूज करते हैं एक प्रोटोटाइप ही यूज करते हैं उससे ज्यादा कुछ नहीं है ठीक है हैंस वाइल्यूम इस is often Denoted in cm2 जैसे आप बोल्षते 5-d ŕ मीटर क्योब जैसकी यूनिट है यह सकी वाध्यूम की याबत के लिए है आप partially unit आपकी liter होती है भिशे नॉट ऑपकी लीटर ऐसा एट नहीं है कि यूज्ड फॉर मेजर्मेंट आफ वैल्यूम आफ लेक्विड लेकिन हम क्या करते हैं लीटर को यहां पर देख सकते हैं यह आपको डियाग्राम नजर आ रहा होगा ठीक है जिसका डेफिनेट सेफ है डिफेरेंट यूनिट यूनिट टू एक्सप्रेस्प्रेस दवाइलियू आपको यह क्या किया इस क्यूब के वाइलियू को डिफाइन करने के लिए अलग-अलग यूनि अगर आप यहां पर बात करेंगे इस पूरे की तो है कि आप क्या देख पा रहे हैं कि इसका में यहां अगर इस हम सब को क्या कर दिया अलग- Wear कि जब में इनको कर देंगे तो क्या होगा यह इसटीर हो जैएगा प्रियर एंपे और यहांपे हम क्या करें एक जब एक क्यूब का करेंगे इस छोटे सा क्यूब का तो क्या होगा one सेंटी मीटर क्या हुआ वन सेंटी मीटर अब यहां से यहां तक काउंट करो कितने हैं 12345678910 आपके कितने सेक्षन है टेन सेक्षन है ज्यानि पूरी लेंद्ध कितनी हो गई 10 सेंटी मीटर वो जो कि क्या हो गई क्या बात किलियर है जो इस एक सेक्षन एक छोटे से क्युब्स की आप को मिजर्मेंट बताई गई है उगर गया है वान सेंटी मीटर क्या यह बात के लिए तो किया मेरी बात को समझ पा रहे हैं आपको यह बात यहाद रखने हैं देखे और मैं यह पर एक बात आपको बताता हूं जो बेसिक सी बाते हैं जो आपकी बेसिक मैट है उसकी हम एक क्लास अलग से चालू करने जा रहे हैं तो आपको ध्यान देना है कि सारी क्लास आपको फॉलो करनी है तब ही आपको चीज़े समझ में आएंगी बार-बार मेरा यही कहना है इन दर लबॉरेटरी दर वैलिम आप लिक्विट्स और सॉलूशन्स कैन बी मेजर बाई ड्रेजुएटेट स्लेंडर आपके पास यहाँ पर देखे कुछ एक्ट्यूब्मेंट गिवन है जो कि एंसियाटी बोलती है कि आपके पास ग्रेजुएट स्लेंडर होगा ठीक है पानी पीने का गलास नहीं है कि जो घर में रखा हुआ मिलेगा के अब वैलिमेट्रेट्स फ्लास्क प्रिपेर अनन वैल्यूम ऑफ बा सॉलुशन्स वहाँ पर एक क्या होता वा यूमेट्रेट्स की होता है जिससे आप क्या कर सकते हो कि सब्स्टेंस का वाल्यूम हम लोग पढ़ते हैं यह आल अपको एपको इंच्छ स्लेंडर और यह आपको वथरמצ के स्पल आफ में हाई रही है यह जो नेक्स्ट कर वालियोंने की याद करो करो का याद होना चाही है तब ही आप है निगाल पाउगे यहाद से क्या mass कि हमें क्या मिल जाएगी अगर ऐसा unit निकालने तो kilogram और यहाँ पर वाइल्यम की meter cube तो kilogram पर meter cube टिक इसमें कुछ ज्यादा समझने वाली बात नहीं है अगर centimeter cube की case में निकालोगे तो gram पर centimeter cube आजाएगा क्या बत किलियर है आपकी next unit आती है temperature देगे temperature के अंदर आपको कई unit पढ़नी है पहली बात अगर आप degree Celsius पढ़ेंगे अगर आप फिर Fahrenheit पढ़ेंगे और फिर Kelvin पढ़ेंगे तो इनके भी जो relation है जो बहुत important चीज़ है तो there are three common scales to measure temperature यहां पर तीन हमारे पास common scale है जहां पर temperature measure करते हैं पहला है degree Celsius और दूसरा है Fahrenheit और थार्ड आपको क्या है Kelvin ठीक है एक और होता है जिसे हम rumor के नाम से जानते हैं बट उसे ज्यादा तर हम यूज नहीं करते तो NCIT भी उसके बारे में कुछ नहीं कहती कहने से बचत Kelvin है Kelvin है Kelvin is the SI unit आपकी degree Celsius या Fahrenheit SI unit नहीं है आप degree Celsius पो यह आप Fahrenheit को एजस्ट संपली मेंटरी यूनिट यूज कर सकते हो बड़ जब आप SI unit की बात आए कि तो क्या होगी Kelvin तो the thermometer based on these scales are shown in figure आपका एक figure given है आगे जो देखेंगे generally the thermometer with Celsius scales are calibrated from 0 degree to 100 degree where these two temperature are the freezing point or boiling point ठीक है boiling point of water respectively and the Fahrenheit scale is represented between 32 degree to 112 degree क्या यह बात clear है तो ड्रिमी चेल्शेस में अगर बात करेंगे तो degree Celsius का जो is your until hour degree Celsius के लिए zero degrees से 100 degrees यह जिल्डे को रोटर को दीक होता है यह relevant के तो फारेन हाइट के केस में क्या है फारेन हाइट स्केल में आपको 32 डिग्री से लेकर के तो अगर इनके बीच रिलेशन देखेंगे तो टमप्रेचर और टू स्केल्स आर रिलेटेट टू इच अदर आपको यह यह पर याद रखना होगा कि जो फारेन हाइट होता है ओर दुट इसका फार्मूला फइन प्लो तो अब Sci एक निकल के आएगा अगर आपको यह याद नहों तो क्याने कर गयाएगा 3 अपॉन 5 एक्वाल एक माइनस 32 बाई 9 क्या यह बात क्लियर है तो यहां से आप इसे भी याद रख सकते हैं Is it clear or not The Kelvin scale is related to the Celsius scale अगर आप degree Celsius में 273.15 देखो आप सीधे सीधे इस जो point वाली value है उसे मत याद रखना कि वह बात 273 याद रखना तो 3 प्लस 273 क्या होगा 1 Kelvin 2 प्लस सॉरी degree centigrade प्लस 273 क्या हो जाएगा 1 Kelvin क्या बात क्लियर है Is it clear or not यह आपका temperature का जो है एक diagram given है Kelvin में degree centigrade में Fahrenheit में तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको freezing point बता दिया गया है कि भाई सब water का freezing point इतना होता है अगर 0 degree पर water का freezing point इतना है तो Kelvin में temperature कितना होगा 273 degree और Fahrenheit में 32 degree तो Kelvin में कितना होगा 373 Kelvin तो है और यहाँ पर 212 degree Fahrenheit क्या यह बात क्लियर है तो different different type पे आप relations निकाल सकते हो क्या यह बात क्लियर है या नहीं है अगर यह बात क्लियर है तो आपको यह समझ लीजी आपने unit की जो basic बैकबोन है वो आपने समझ लीजी इस पूरी चेप्टर की बैकबोन है यह क्या बात क्लियर हो रही है अब यहाँ पर जो हम next बात देखने वाले है वो हैं हमारे पास uncertainty and measurement देखिए uncertainty and measurement को हम next class में देखेंगे क्लास ज्यादा लॉंग हो जाएगी फिर आप भी बोज़ेद फील करोगे क्योंकि line to line पढ़ना भी एक टास्क है ठीक बट मैं आपको क्या करूँ है यहाँ पर साइच से clear हो रही है तो आप channel को share किया करो subscribe किया करो और अगर आप uncertainty को आप पहले से समझना चाहते हैं कि पहले से ही समझ में आ जाए तो physics की class देख लीजिएगा physics की class में error analysis को समझिएगा error analysis वाली class में हमने साइच चे define की है तो thank you so much मिलते है next class